हेलो दोस्तों हम सब कर स्वागता आज कि हमारी एक और नई वीडियो में आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं दोस्तों कर वीडियो कलेंवर ओ वन पॉइंट टू डबल टॉन बेशिक्स गार्डी को अगर आप लेना चाहते हैं तो आपको इसके नई कैस प्राइस क्या देखने को मिलेगी अगर आपका वजट कम है और आपको कराने इस गार्डी को फाइनस पे तैसी कम से कम डाउन पेमेंट क्या कर सकते हैं लोन अमाउंट क्या होगी और महीने की इमाई क्या देनी होगी सभी बातें आपको वीडियो में बताएंगे तो प्लीज वीडियो मे बने रहें वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें तो चलिए दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इस गार्डी के कैस प्राइस के बारे में लोकेशन हमने अपर ली है नियो देली की एक सो रूम प्राइस बाच लाख एकातर हजार उपे देखने को मिल जाती ह है दोस्तों आटियो अमाउंट की बात करता आपको चास हजार चैस सो आश्ची रुपे वही सोरस अमाउंट पे करना होगा अठाई हजार चास सो त्रेश रुपे अधर चार्ज पे करेंगे दो हजार रुपे सबी टैक्सों को जोडने के बाद हमने इसकी ओन रोड प्राइस आपको 6,52,133 रुपे से 6,55,000 पे के बीच में देखने को मिल जाती है दोस्तों तो यह तो बाद इस गाड़ी के कैस प्राइस के बारे में जानकारी अब बात करते हैं इसके फाइनस के प्लान के ऊपर अगर आपका वजट कम है और आप करते हैं डाउन पेमेंट 98,000 रुपे की जिसकी लोन अमाउंट आपको 5,44,133 रुपे देखने को मिल जाती है दोस्तों अगर आप कराते हैं कमपनिया बैंक से फाइनस वो रहता है रेट ओफ इंटरेस्ट 9% और लेते हैं टाइम अगले 5 साल इसकी लोन अमाउंट को कम्पलेट करने के लिए जिसकी महीने की EMI आपको 11,503 रुपे परमा निकल के आती हैं दोस्तों तो दोस्तों यह तो बात विमारे पहले प्लान के बारे में जानकारी अब बात करते हैं हमारा दूसरा प्लान जो हमने लिए 6 साल के लिए अगर आप कराते हैं गार्डियो फाइनस पे तो आपको उसकी परम की EMI 8915 रुपे देखने को मिल जाती हैं दोस्तों तो दोस्तों आज किस वीडियो में हमने आपको क्वीड क्लैवर 1.2 डूवल टौन बीए 6 गाटी के कैस प्रैस पैसिकेशन और फाइनस के प्लान के बारे में बताया हैं अगर आप भी चाहते किसी गाटी बाइक के बारे म प्रोसिस करेंगे तो आपको ये वीडियो कैसे लगी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो देखने के लिए धन्यावाद फ्रेंड्स